नमस्ते दोस्तों, स्वागत है फिर से आपका और एक नई वीडियो में। मेरा नाम है तेजस और आज हमारे पास है Realme का 8 और Realme का ही C35। C35 के अगर बैक साइड में देखते तो आपको ट्रिपल रियर कैमरा और फ्लैश लाइट का सेटअप दिया है। नीचे आपको Realme की ब्रांडिंग मिल जाती है और हैंडसेट का जो डिज़ाइन है ये बॉक्सी डिज़ाइन के साथ में आ जाता है और बैक कवर जो है इसका पूरा आपको ग्लास फिनिश के साथ में मिल जाता है। लुकिंग वाइज तो काफ़ी बढ़िया हैंडसेट आ जाता है, काफ़ी स्टाइलिश लुक दिया है इसके अंदर में। वही अगर Realme 8 की बात करते हैं तो इसके अंदर आपको क्वाड कैमरे का सेटअप और फ्लैश लाइट आ जाता है और नीचे जो आपको Realme की ब्रांडिंग मिल जाती है। इसका भी बैक स्ट्रक्चर जो ये पूरा आपको ग्लास फिनिश के साथ में ही आ जाता है और डिज़ाइन भी काफ़ी अच्छा दिया है इसके अंदर में और काफ़ी slim and light weight handset आ जाता है ये। हैंडसेट के इस साइड में अगर देखेंगे तो आपको Realme के C35 के अंदर जो है साइड माउंटेड फिंगरप्रिंट सेंसर और पावर की दी है और Realme 8 के अंदर पावर ऑन ऑफ की और वॉल्यूम अप एंड डाउन की की इसी साइड में मिल जाती है और इस साइड में आपको C35 के अंदर वॉल्यूम अप एंड डाउन की की और दोनों भी हैंडसेट के अंदर सिम ट्रे दिया है। नीचे के साइड में दिया है stereo speaker, type C charging port, mic और 3.5 mm हेडफोन जैक। दोनों भी हैंडसेट के अंदर दो सिम और एक मेमोरी कार्ड लगा सकते हैं और ओटीजी भी सपोर्ट कर जाता है हैंडसेट। और इसी के साथ ही आपको Realme 8 के अंदर UFS 2.1 का सपोर्ट दिया है और C35 के अंदर UFS 2.2 का। हैंडसेट के वेट की अगर बात करेंगे तो C35 का जो वेट है 189 ग्राम का दिया है और इसकी जो थिकनेस है 8.1 mm की दी है। हैंडसेट जो थोड़ा सा बड़ा जाता है, कंफर्ट नहीं लगता है इनके अंदर। और Realme 8 जो है इसका वेट है 177 ग्राम और 7.9 mm की थिकनेस के साथ में आ जाता है। काफ़ी स्लिम हैंडसेट दिया है और काफ़ी हैंड फीलिंग बढ़िया आ जाती है इसके अंदर में। कैमरे की अगर बात करेंगे तो Realme C35 का जो कैमरा दिया है, मेन कैमरा 50 मेगापिक्सल का, 2 मेगापिक्सल का माइक्रो और 2 मेगापिक्सल का डेप्थ कैमरा इसके अंदर आपको मिल जाता है। और Realme 8 का जो मेन कैमरा है ये चौंसठ मेगापिक्सल का आ जाता है, 8 मेगापिक्सल का अल्ट्रा वाइड एंगल, 2 मेगापिक्सल का माइक्रो कैमरा और 2 मेगापिक्सल का ही इसके अंदर आपको मोनो कैमरा दिया है। फ्रंट कैमरे की अगर बात करेंगे तो C35 का 8 मेगापिक्सल का फ्रंट कैमरा आ जाता है और Realme 8 का जो है ये 16 मेगापिक्सल का दिया है। बैटरी कैपेसिटी तो दोनों भी हैंडसेट के अंदर आपको पाँच हज़ार एम एच की दी है, लेकिन चार्जर के अंदर बहुत ज़्यादा डिफरेंस आ जाता है। C35 के अंदर आपको 18 वाट का फास्ट चार्जर दिया है, Realme 8 के अंदर आपको 30 वाट का डार्ट चार्जर दिया है जो कि काफ़ी फास्ट है। डिस्प्ले की अगर बात करते हैं तो आपको Realme C35 के अंदर 6.6 इंच का वाटर ड्रॉप स्क्रीन आ जाता है, जो कि IPS screen दी है इसके अंदर में। रिजोल्यूशन आ जाता है one zero eight zero by two four zero eight pixel का, जो कि फुल एच डी प्लस में आ जाता है। Aspect ratio twenty two nine का दिया है इसके अंदर में और screen to body ratio nineteen point seven percent. PPI density इसके अंदर आपको फोर डबल जीरो की मिल जाती है और रिफ्रेश रेट जो है हैंडसेट का सिक्सटीन हर्ट्ज का दिया है। डिस्प्ले के मामले में जो है Realme 8 काफ़ी बेटर आ जाता है इसके अंदर में। स्क्रीन साइज इसके अंदर आपको 6.4 इंच का आ जाता है सुपर एमोलेड स्क्रीन के साथ में, जो कि पंच होल स्क्रीन दिया है। कलर सैचुरेशन भी काफ़ी अच्छे से मिल जाती है इसके अंदर में। रिजोल्यूशन की अगर बात करेंगे तो हैंडसेट के अंदर आपको one zero eight zero by two four double zero pixel का फुल एच डी प्लस में रिजोल्यूशन दिया है। एस्पेक्ट रेशियो ट्वेंटी टू नाइन का आ जाता है और इसके अंदर स्क्रीन टू बॉडी रेशियो 19.8% का आ जाता है। पीपीआई डेंसिटी की अगर बात करेंगे तो हैंडसेट के अंदर आपको फोर डबल वन का पीपीआई डेंसिटी भी इसके अंदर आपको दिया है।
वैसे ब्राइटनेस लेवल तो दोनों भी हैंडसेट की अच्छी आ जाती है, लेकिन Realme 8 के अंदर आपको 1000 नाइट्स का ब्राइटनेस लेवल दिया है और C35 के अंदर 600 निट्स का। तो डिस्प्ले के अंदर तो काफ़ी बेटर आ जाता है Realme 8। परफॉर्मेंस की अगर बात करते हैं तो Realme C35 के अंदर जो प्रोसेसर दिया है ये आ जाता है यूनिसॉक का T616, जिसकी क्लॉक स्पीड आपको मिल जाती है टू गीगाहर्ट्ज़ की। फैब्रिकेशन जो है इसके अंदर आपको 12 नैनोमीटर का दिया है और ग्राफिक्स आ जाता है Mali G five seven M P one का। रैम टाइप जो है दोनों भी हैंडसेट के अंदर आपको L P D D R four X का ही मिल जाता है। वही Realme 8 का जो प्रोसेसर आ जाता है ये आ जाता है मीडियाटेक का Helio G95 का। क्लॉक स्पीड आ जाती है two point zero five gigahertz की। फैब्रिकेशन इसके अंदर में भी आपको 12 नैनोमीटर का दिया है और ग्राफिक्स आ जाता है Mali G seventy six M C four का। एंड्रॉइड वर्जन जो है ये दोनों भी हैंडसेट के अंदर आपको एंड्रॉइड 11 का सपोर्ट मिल जाता है। Realme UI के साथ में आ जाती है दोनों भी हैंडसेट। सिक्योरिटी के अंदर में भी चेंज आ जाता है। Realme 8 के अंदर आपको इन डिस्प्ले फिंगरप्रिंट दिया है और Realme C35 के अंदर आपको साइड फिंगरप्रिंट मिल जाता है। फेस अनलॉक पैटर्न पिन के भी ऑप्शन आ जाते हैं। साउंड की अगर बात करेंगे तो लगभग दोनों भी हैंडसेट का जो साउंड है सेम आ जाता है, इतना कुछ ज़्यादा डिफरेंस नहीं मिलता इसमें। कैमरे के फंक्शन की अगर बात करेंगे तो Realme 8 के अंदर आपको काफ़ी अच्छे फंक्शन दिए हैं, जैसे slow motion, dual view recording और नाइट मोड, पोर्ट्रेट मोड, ये तो दोनों भी हैंडसेट के अंदर आपको मिल जाता है। पोर्ट्रेट मोड जो है ये Realme 8 के अंदर फ्रंट और बैक साइड में दिया है और Realme C35 के अंदर सिर्फ बैक कैमरे के अंदर दिया है। और कैमरा जूमिंग में भी थोड़ा सा डिफरेंस आ जाता है। Realme 8 के अंदर आपको 10x तक की डिजिटल जूम का ऑप्शन दिया है और C35 के अंदर 4x तक के। तो कैमरे जूमिंग में भी आपको Realme 8 बेटर आ जाता है। इमेजेस क्वालिटी की अगर बात करेंगे तो Realme 8 के अंदर काफ़ी बेटर इमेजेस आ जाते हैं और जो कलर है वही एक्चुअल इसके अंदर आपको देखने को मिल जाते हैं। जैसे ये फोटो लिया है, जो बॉक्स का कलर है वही सेम इसके अंदर आया है, लेकिन C35 के अंदर थोड़ा सा लाइट कलर करके बताता है और Realme 8 के अंदर जो ओरिजिनल है एक्चुअल वही इसके अंदर आपको देखने को मिल जाता है। फ्रंट कैमरे के में भी आप देख सकते हैं Realme 8 का जो ये एक फोटो ये पोर्ट्रेट मोड में लिया है, C35 के अंदर आपको पोर्ट्रेट मोड नहीं मिलता है। तो ये कोई ब्यूटी के अंदर फोटो नहीं लिया है, नॉर्मल फोटो लिया है, काफ़ी बेटर आ जाता है इमेजेस के अंदर में। और दोनों भी कैमरे के अंदर आपको H D R mode, auto face detection का भी ऑप्शन इसके अंदर आपको मिल जाता है। अगर आपका बजट थोड़ा ज़्यादा है तो Realme 8 काफ़ी बेटर आ जाता है हैंडसेट। Realme 8 की जो प्राइस स्टार्ट हो जाती है पंद्रह ट्रिपल नाइन से और C35 की हो जाती है तेरह चार सौ नब्बे रुपये से। लेकिन C35 के अंदर आपको इन डिस्प्ले फिंगरप्रिंट भी मिल जाता है, कैमरा भी ज़्यादा मेगापिक्सल का आ जाता है, क्वालिटी भी काफ़ी अच्छी दी है और डिस्प्ले जो इसके अंदर एमोलेड दिया है। थोड़ा बजट बढ़ जाता है लेकिन हैंडसेट काफ़ी बेटर आ जाता है इसके अंदर में। ऐसे ही मोबाइल अनबॉक्सिंग के लिए और मोबाइल Comparison के लिए चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, साथ ही बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिए। चलिए मिलते हैं में, थैंक यू.